हेलो एवरीवन, JAI BHOLENATH। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। वीडियो डालने में थोड़ा देर हो गया, मैं थोड़ी बिजी चल रही थी। आ, कोई बात नहीं, चलो देखते हैं आपके पर्सन की क्या फीलिंग्स है, हाले दिल उनका, और आगे जाकर वो उनका एक्शन क्या लेने वाले हैं आपके लिए, ठीक है। और अपनी एनर्जी को बिल्कुल हाई रखें, याद रखें ये एक जनरल रीडिंग है, सबके साथ हर चीज़ रेजोनेट नहीं करेगी, जो नहीं करता है जाने देना है। दूसरी बात यह है कि ये ऑल साइन के लिए है और टाइमलेस है, कभी भी देख सकते हो, पाँच दिन के बाद भी देख सकते हो टाइम। और ये हो गया हमारा टाइमलेस। और ऑल साइन मतलब अगर आपका साइन नहीं आया तो कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पर जो पहला कार्ड है वो है टेन ऑफ सोर्ड्स। मैं थोड़ा और इसको अच्छे से शफल कर लेती हूँ, फोकस जा रहा है कैमरा से बिल्कुल। Okay, seven of pentacles, knight of swords, okay, knight of wands, eight of swords, eight of wands, three of swords, ठीक है, टू ऑफ वॉन्ड्स, ठीक है। यहाँ पर जो साइन ज़्यादातर है वो है Gemini, Aquarius, Libra, Aries, Leo, Sagittarius and Capricorn, Taurus, Virgo, ठीक है। बाकी इतना साइन है। अगर आपका साइन नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप देख सकते हो, सिचुएशन के साथ मैच करना चाहिए। मैं प्रॉब्लम्स बता दूंगी, आपको समझ आ जाएगा आपकी रीडिंग है या नहीं। चलो आपके लिए मैसेज है, अ, दूसरे कार्ड है understanding, schizophrenia, the burden, next isolation, ठीक है। दो कार्ड और लूँगी। चलिए, कॉम्प्रोमाइज़, ये देख लीजिए। नेक्स्ट हमारे पास है सेल्फ कंट्रोल। ओके, अब मैसेज दो तीन ले लेती हूँ आपके लिए, आप खुश होते हो मैसेजेस देख के। चलो आपके लिए क्या मैसेजेस यहाँ पर आ रहे हैं।
यहाँ पर जो कार्ड है attachment, next we have new beginning. Okay, voice थोड़ा डाउन हो गया था। एंड यहाँ पर है वेट, ठीक है। चलो मैं कार्ड सेट कर लेती हूँ। ओके गाइस, देख लीजिए अभी मैंने इतना ही सेट किया है। देखिए, सबसे पहले मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है कि थर्ड पार्टी इशू यहाँ पर बहुत सारे लोगों के लिए है। मुझे प्रॉपर एक थर्ड पार्टी इशू दिख रही है। दूसरा, मुझे चीटिंग भी दिख रहा है, ठीक है ना। बाकी देखिए, उनकी फीलिंग्स अगर मैं देखूं तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपकी तरह ये पर्सन भी काफ़ी ज़्यादा हर्ट है, ठीक है। जैसे इन्होंने आपको धोखा दिया या फिर जो कुछ भी हुआ आप दोनों के बीच में, धोखा भी अगर नहीं दिया या फिर कुछ सिचुएशन ऐसी हो गई तो आप दोनों को रिलेशनशिप में एक पॉज लेना पड़ रहा है, बात नहीं करना पड़ रहा है, तो इस चीज़ से ये पर्सन भी कोई ज़्यादा खुश नहीं है, काफ़ी ज़्यादा हर्ट है, इनको भी बुरा लग रहा है। इनको ऐसा लग रहा है कि जैसे इन्होंने आपको धोखा दिया है, ठीक है। बाकी मुझे लगता है कि अम, हो सकता है सच में इन्होंने आपको धोखा दिया या फिर हो सकता है इन्होंने नहीं दिया, लेकिन कहीं ना कहीं इनको लगता है कि जो भी इन्होंने आपके साथ किया वो काफ़ी गलत किया, ठीक है। उसी बात को ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा दिल पे ये बात उनकी है, ठीक है ना। ऑफिस जाते हैं, काम करते हैं या फिर अपना काम करते हैं, जो कुछ भी करते हैं, कहीं ना कहीं दिमाग में बहुत टाइम तक ये बातें रहती है कि इन्होंने एक काइंड का आपको धोखा दिया या फिर परेशान किया, ठीक है। उस बात को लेकर मुझे लगता है ये पर्सन आपसे क्लियर भी करना चाहते हैं बातें। ये पर्सन कहीं ना कहीं चाहते हैं आपके साथ बात करें, इस बात को डिस्कशन करें कि देखो जो कुछ भी हुआ गलती से हुआ या फिर मेरा प्रैक्टिकल नेचर की वजह से हुआ या फिर जल्दी जल्दी कोई डिसीजन। ये इंसान ऐसे है कि जल्दी जल्दी जो भी कुछ करते हैं बिना सोचे समझे कोई भी एक्शन लेते हैं, तो हो सकता है वो आपको वो बोलना चाहते हैं कि आ, मैंने जो बिना सोचे समझे जो कुछ भी किया, तो कहीं ना कहीं उस बात के लिए आप दोनों के बीच में नेगेटिविटी हुई, झगड़ा हुआ, तो ये पर्सन उस बात को कहीं ना कहीं मुझे लगता है बहुत ज़्यादा क्लियर करना चाहते हैं आपके साथ। और कहीं ना कहीं ये आपको वो चीज़ बोलना भी चाहते हैं कि मेरी बहुत सारी यहाँ पर गलती थी, ठीक है, लेकिन वो बोल नहीं रहे हैं। मैं बताऊंगी क्यों नहीं बोल रहे हैं। यहाँ पर मुझे बहुत सारे लोगों के लिए ऑन ऑफ सिचुएशन दिख रहा है, जैसे कि आपके पर्सन ने गलती की, आए आपसे कुछ दिन बात किया और फिर चले गए, ठीक है, और फिर से सेम चीज़ इन्होंने बार बार दोहराया, या फिर अगर नहीं भी दोहराई सेम चीज़, इनको आने जाने की आदत है, एक प्रॉपर कमिटमेंट ये नहीं दे पा रहे हैं आपको। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अम, आपके पर्सन इस वक्त काफ़ी you know confusion में है। इनको ऐसा लग रहा है कि मुझे जल्द से जल्द कोई डिसीजन लेना पड़ेगा, ठीक है। जल्द से जल्द ये कोई डिसीजन लेना भी चाहते हैं। ये डेफिनेटली चाहते हैं कि आ, या तो आपकी तरफ आए या फिर ज़िंदगी भर से आपकी तरफ, आपके पास से दूर चले जाएं। लेकिन इनको लगता है कि मुझे डिसीजन मेकिंग करना पड़ेगा, बहुत हो गया, ऐसा नहीं चलता है। कहीं ना कहीं उनको कभी-कभी बहुत ज़्यादा मन होता है आपसे बात करने का, बहुत ज़्यादा उनको वो अट्रैक्शन फील होती है, खुद के ऊपर गुस्सा आता है, सोचते हैं जाकर माफ़ी मांग लूँ, हर्ट होते हैं। You know जिस तरीके से आप हर्ट हो, जिस तरीके से आपको चीज़ें बुरा लगा, आपको परेशानी हुई, ये चीज़ उनको भी हो रही है। बस चीज़ यही है कि वो कम्युनिकेशन नहीं दे रहे हैं आपको, बात नहीं कर रहे हैं, इसीलिए चीज़ें आप दोनों के बीच में क्लियर नहीं हो रहा है। मुझे बहुत जल्दी वो you know एक कम्युनिकेशन देते हुए भी दिख रहे हैं। तो अगर आप इस बात को लेकर परेशान हो कि पता नहीं बात करेंगे या नहीं, कम्युनिकेशन करेंगे या नहीं, मिलेंगे या नहीं, डेफिनेटली ये पर्सन सोच रहे हैं इसी के ऊपर एक्शन लेने के लिए। मुझे लगता है इनके जीवन में कोई दूसरा और पर्सन है, कोई और है, और वो पर्सन के साथ इनका ऐसा है कि फाइनेंशियली बहुत, या तो वो उस पर्सन से इनको बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल सपोर्ट मिल रहा है, या तो ये थर्ड पार्टी को बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है आ, किसी तरीके का you know एक अपने फ़ायदे के लिए थर्ड पार्टी का पार्टी के साथ ये है, मुझे प्यार नहीं दिख रहा है थर्ड पार्टी के साथ, ठीक है। सिर्फ फ़ायदे की वजह से, या तो थर्ड पार्टी इनके साथ इनके साथ फ़ायदे की वजह से है, या तो ये थर्ड पार्टी के साथ। आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन कहीं ना कहीं क्विकली कुछ डिसीजन लेंगे, जैसे कि बहुत ही जल्दी एक डिसीजन ये लेने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा खुद को अकेला इस वक्त महसूस कर रहे हैं, जैसे कि इनके जीवन में कोई है भी तो भी कहीं ना कहीं ऐसा नहीं है कि वो अकेला महसूस कर रहे हैं और आपको मिस नहीं कर रहे हैं। इस वक्त वो अकेला भी महसूस कर रहे हैं, इस वक्त वो आपको भी मिस कर रहे हैं। कहीं ना कहीं उनको ऐसा लग रहा है कि मुझे क्या करना चाहिए, ठीक है। इसीलिए ही वो इतना ज़्यादा सोच रहे हैं, क्योंकि उन्हें समझ नहीं आ रहा है मुझे करने की क्या इस वक्त ज़रूरत है, मुझे क्या सोचने की ज़रूरत है। जैसे इंसान होता है एक पॉइंट पर आके उसका सोचने का, करने का सब कुछ you know vanish हो जाता है, उसको कुछ खुद ब खुद पता नहीं चलता है मैं क्या करूं, ब्लैंक हो जाता है। कहीं ना कहीं आपके पर्सन इस वक्त वही सिचुएशन में है, जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा है उनको कुछ समझ नहीं आ रहा है मैं करूं तो क्या करूं। क्यों समझ नहीं आ रहा है? क्योंकि यहाँ पर उनके ऊपर कोई बर्डन है, या तो उनके ऊपर काम का बर्डन है या तो उनके ऊपर थर्ड पार्टी का बर्डन है, लेकिन आ, कुछ भी रीज़न, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी का बर्डन है।
जो कुछ भी सिचुएशन यहाँ पर है, लेकिन मुझे लगता है कि उनके ऊपर एक कहीं ना कहीं एक प्रेशर है, इसी वजह से भी वो आपके पास आ नहीं रहे हैं। और जिस तरीके से आप शादी वाला या फिर you know बात करने वाला, रिलेशनशिप वाला एक कमिटमेंट चाहते हो, वो कमिटमेंट आपको नहीं मिल रहा है। आप हमेशा गुस्सा करते हो कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, लेकिन अब जब वो चाह रहे हैं आपके पास वापस आना, चाह रहे हैं आपसे बात करना, वो कहीं ना कहीं you know नहीं कर रहे हैं वो चीज़ को। क्यों? क्योंकि उनके ऊपर बर्डन बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा प्रेशर उनके ऊपर है। दूसरी चीज़ मुझे यहाँ पर लगता है कि ये शायद एक लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, वो भी एक कहीं ना कहीं प्रॉब्लम दिख रहा है मुझे। अगर पास पास होते तो कम्युनिकेट कर लेते, या फिर पास भी हो तो बात तो डेफिनेटली नहीं हो रही है। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इस रिश्ते में कॉम्प्रोमाइज़ की ज़रूरत है, आप दोनों को आपस में बैठकर बात करने की ज़रूरत है। अगर ईगो यहाँ पर किसी का है, या तो मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से ईगो है, या फिर ये पर्सन आपको देख रहे हैं कि आप अपनी ज़िंदगी में कैसे हो और ये आपके पास आना चाहते हैं, नहीं आ रहे हैं, या तो उनके अंदर का ईगो उनको आने नहीं दे रहा है, या फिर जो भी आ, बाकी सारी चीज़ें हैं जिसके वजह से ये एग्जॉस्ट हो चुके हैं, परेशान हो चुके हैं। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं एक इनको अपने खुद के साथ एक कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी कि चलो जो हुआ हुआ, अभी हमें बात कर लेने की ज़रूरत है, ठीक है। लेकिन ये पर्सन क्या कर रहे हैं, कॉम्प्रोमाइज़ करने के बजाय, बात करने के बजाय आके खुद को you know control कर रहे हैं कि मैं क्यों माफ़ी मांगूं या फिर मैं क्यों सॉरी बोलूं, जो कुछ हुआ हुआ। कहीं ना कहीं सेल्फ कंट्रोल इस पर्सन का बहुत ही ज़्यादा है, खुद के मन को मार के रख रहे हैं, मुझे बात नहीं करनी है, अपना मन मारना है ता, ताकि you know बात भी ना हो, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं। कहीं ना कहीं मुझे थोड़े से ईगो में ये पर्सन लगते हैं, इतनी जल्दी सरेंडर ये नहीं कर पाते हैं कुछ चीज़ों में, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। और दूसरा मुझे लगता है कि अगर बहुत ज़्यादा आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़ा और एंगर इशू है तो डेफिनेटली इस रिश्ते में कहीं ना कहीं एक सेल्फ कंट्रोल की ज़रूरत है, ठीक है। अगर नहीं करोगे तो इसी तरीके से झगड़ा होता रहेगा। वैसे तो बात नहीं हो रही है आप दोनों की अभी, लेकिन जब भी होगी you know दोनों तरफ से कंट्रोल करने की ज़रूरत पड़ेगी। दूसरा मुझे लगता है अगर इस रिलेशनशिप में वो आपको बहुत सारी बात बातें ऐसे बोलते थे जो नहीं करनी है आपको, या फिर आप उनको बोलते थे नहीं करनी है, ये मत करो वो मत करो, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कुछ मामले में डेफिनेटली आप लोगों को अपनी सोच बदलने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। जैसे कि चलो ये हुआ ठीक हुआ, या फिर हो रहा है होने दो, कम से कम मेरा पर्सन तो मेरे पास है।
ये चीज़ें सोचकर चीज़ें कंटिन्यू हो जाती है, ठीक है। दूसरा, यहाँ पर बहुत ही अच्छे मैसेजेस आपके लिए आए हैं। पहला मैसेज यहाँ पर आया है आपके लिए वेट। कहीं ना कहीं यहाँ पर डिवाइन ने आपको बोलने की कोशिश कर रही है कि बहुत इंतज़ार कर लिया तुमने, वेटिंग पीरियड में हो, थोड़ा सा और इंतज़ार करो, ठीक है। मुझे लगता है वो ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन का समय लेंगे सोचने के लिए, या फिर दो हफ्ते का ही समय लेंगे सोचने के लिए, और उसके अंदर आपको एक you know एक जस्टिस मिल जाएगी, एक प्रॉपर एक चीज़ आपको एक क्लियर पिक्चर मिल जाएगी कि क्या कुछ है, या तो मुझे इस इंसान के लिए वेट करना है या मूव ऑन करने की कोशिश करना करना है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है पंद्रह दिन के अंदर एक तरीके का चीज़ वो भी सोच लेंगे, वो भी सोच कर सेटल हो जाएंगे और आपको भी वो चीज़ बता देंगे, या तो आपको खुद ब खुद वो चीज़ पता चल जाएगी, ठीक है। बाकी मुझे लगता है कि डेफिनेटली इस वेटिंग पीरियड के बाद बहुत सारे लोगों के पर्सन जो है आपसे अटैच्ड हो जाएंगे, आपकी यादों से या फिर आपसे you know या या तो फिर से अटैच्ड होना चाहेंगे आपके साथ, फिर से आपके साथ बात करना चाहेंगे। You know कहीं ना कहीं एक दूरियां जो आप दोनों के बीच में आ गई थी, फिर से एक अटैचमेंट वाला एक सिचुएशन आ जाएगा। जैसे मुझे लगता है कि आपने कहीं ना कहीं सोचा है कि ये पर्सन मेरी ज़िंदगी में कभी नहीं आएगा, मैं मूव ऑन कर रहा हूँ या फिर कर रही हूँ। उन्होंने भी किसी तरीके की ऐसी ही सोची होगी, पता नहीं क्या डिवाइन मैजिक बनेगी। फिर से you know आप दोनों को पता होगा कि ये रिश्ते का कोई फ्यूचर नहीं है, फिर भी आप दोनों अटैच्ड होते रहोगे, होते जाओगे, होते जाओगे, और कहीं ना कहीं आप दोनों को ये बात बहुत ज़्यादा अजीब लगेगी, या फिर इस पर्सन को भी बहुत अजीब लगेगी कि जब बात ही नहीं हो रही है तो किस तरीके की एक अटैचमेंट है, या फिर एक मिस मैं कर रहा हूँ या फिर कर रही हूँ, कुछ भी आप जैसे लें, ठीक है। तो कहीं ना कहीं वो चीज़ इनको थोड़ी सरप्राइज़ करेगी। दूसरा मुझे यहाँ पर लगता है कि डेफिनेटली न्यू बिगनिंग है। आप जितना इंतज़ार कर रहे हो, जैसे ही you know ये पर्सन का अटैचमेंट फिर से आपके साथ होना स्टार्ट होगा, आप आप उनके यादों में आओगे, वैसे ही मुझे लगता है कि एक डेफिनेटली इस रिश्ते में न्यू बिगिनिंग, नई शुरुआत होगी, ठीक है, न्यू स्टार्ट होगी। या फिर हो सकता है कि जैसे ही you know new beginning का वक्त आ जाए, ये पर्सन धीरे धीरे आपको अटैच्ड, आपके यादों के साथ आप आपसे you know attached होना स्टार्ट हो जाएंगे। जो सेल्फ कंट्रोल ये अपने ऊपर कर रहे थे, जो कंट्रोल कहीं ना कहीं इनको बहुत ही ज़्यादा अपने ऊपर था, मुझे इनके ऊपर फिर से वो कंट्रोल रहते हुए नहीं दिख रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं डेफिनेटली ये कंट्रोल हरा देंगे, ठीक है। हो सकता है या कर माफ़ी मांगना मांगे, एटीट्यूड दिखाएं, लेकिन डेफिनेटली येस उन, उनका कहीं ना कहीं खुद के ऊपर कंट्रोल नहीं रहेगा जब टाइम आ जाएगा बात करने के लिए, ठीक है ना। डिवाइन ये सब कुछ सेटल कर लेगी, आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है एक्चुअली, ठीक है। और वक्त तो है अभी थोड़ा सा।
सो गाइस, ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आई, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना ख्याल रखें। Bye guys.